अस्सलाम वालेकुम everyone, hope you all are fine. So आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि what is Montessori और ये किस तरह से आपके बच्चे के लिए काम आ सकता है। प्लस जब आप चूज़ कर रहे हो कि आपने किस school पे जाना है, आपने रवायती school में ट्रेडिशनल मेथड्स के, के साथ जाना है या आपने Montessori स्कूल्स की तरफ जाना है, और क्लैरिटीज़ के क्या होता है, इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं, किस तरह से पढ़ाया जाता है, कैसे तालीम दी जाती है, ये मैं आपको सब कुछ बताऊंगी। मैं इस वीडियो को उर्दू में बताऊंगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को समझ आ सके। सो आइए देखते हैं What is Montessori. Montessori method एक ऐसा तालीमी निज़ाम है जिसमें बच्चे को उसकी ज़रूरियात और उसके दिलचस्पी के मुताबिक तालीम दी जाती है। Montessori method doctor Maria Montessori ने 19वीं सदी के आखिर और 20वीं सदी के शुरू में मुतारिफ़ करवाया। सो डॉक्टर मारिया Montessori एक बरतानवी एजुकेटर, फिजिशियन और साइंटिस्ट थीं। सो डॉक्टर मारिया Montessori ने अपना पहला school 1907 में रोम में खोला। उनके तरीक़ा तालीम के मुताबिक बहुत ही बेहतरीन नताइज सामने आए। उनके निज़ाम से, इस Montessori मेथड से पढ़ने वाले बच्चों में और दूसरे रवायती तालीम वाले बच्चों में वाज़ेह फ़र्क ज़ाहिर हुआ और इस तरीक़े तालीम से पढ़ने वाले बच्चों की कारकर्दगी रवायती इदारों की निस्बत बहुत अच्छी थी। डॉक्टर मारिया Montessori ने कहा कि ज़िंदगी का सबसे ज़रूरी टाइम यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करने का नहीं बल्कि पैदाइश से लेकर छः साल तक के बच्चे का होता है। ये हम सबको पता है कि जो हमारी इब्तदाई साल होते हैं ज़िंदगी के, जो बच्चों के इब्तदाई साल होते हैं वो बहुत ही ज़रूरी होते हैं, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी और वैसे भी। वही साल होते हैं जिसमें आप तालीम दे सकते हैं, वही साल होते हैं जिसमें आप बच्चों को एथिक्स सिखा सकते हैं, उनका ब्रॉटअप किस तरीके से, कहाँ पे उनको लेके जाना है, क्या उनको किस तरह की गाइडेंस देनी है, ये सब कुछ पहले सालों में बच्चों के इब्तदाई सालों में बच्चों को दिया जाता है। सो वहाँ पे बच्चों को इंतहाई तवज्जो की ज़रूरत होती है, मोहब्बत की ज़रूरत होती है, उनको सही गाइडेंस की ज़रूरत होती है। सो ज़िंदगी के पहले साल, जो पहले छः साल होते हैं, वो बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। सो Montessori मेथड एक ऐसा मेथड है जिसमें बच्चे की पसंदीदगी और दिलचस्पी के मुताबिक एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं और बच्चे तब ज़्यादा सीखते हैं जब उन्हें चूज़ करने का मौका दिया जाता है। बच्चे बड़े कोई भी हो, जब उनको उस चीज़ में की तरफ लेके जाया जाता है जिसमें उनको इंटरेस्ट होता है तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से सीखते हैं। Montessori आसान लफ्ज़ों में एक ऐसा सिस्टम है जिसमें बच्चे को फ़ितरी तरीके से यानी कि प्रैक्टिकल तरीके से सीखने का मौका मिलता है और आप कह सकते हैं कि ऐसी तालीम जो फ़ितरी तजुर्बों से सीखी जाती है Montessori कहलाती है।
So let's talk about what is the concept of Montessori. हम सबको पता है कि हर बच्चा एक दूसरे से मुख्तलिफ होता है। हर everyone is a unique person. हम अगर चार बहन भाई हैं या एक माँ के अगर चार बच्चे हैं तो वो चारों के चारों बच्चे एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। आदात में उनकी हॉबीज़ डिफरेंट होती हैं, उनकी पसंद नापसंदीदगी सब कुछ डिफरेंट होती है। मिसाल के तौर पे एक बच्चे को फ़ुटबॉल खेलना पसंद है तो दूसरे बच्चे को क्रिकेट खेलना पसंद है। एक बच्चे को बुक पढ़ना पसंद है और या किसी को एक सब्जेक्ट पसंद है तो दूसरे को दूसरा सब्जेक्ट पसंद है। सो, इसी तरह से कुछ लोगों को जो कुछ बच्चे हैं उनको जो बातें हैं वो बस बुक रीडिंग से समझ आ जाती है, पर कुछ बच्चे जो ऐसे होते हैं जिनको तजर्बे से चीज़ समझ आती है। और मैं आप ये हम सबको जा, सब जानते हैं कि जब हम तजर्बे से कुछ सीखते हैं तो वो आपके माइंड में एक जगह पे जाके महफूज हो जाती है, वो आपको कभी भूलती नहीं है। तो Montessori मेथड में एक क्लासरूम होता है, उस क्लासरूम का एक एनवायरनमेंट होता है, उसमें डिफरेंट एक्टिविटीज़ बच्चों को करवाई जाती हैं। उन एक्टिविटीज़ को में किस तरह के प्रिंसिपल्स यूज़ हो सकते हैं उस क्लासरूम के अंदर, उस माहौल में, Montessori school में किस तरह के प्रिंसिपल्स यूज़ हो सकते हैं, अब इसके बारे में बात करते हैं। सो, पहला प्रिंसिपल Montessori का है चॉइस। बच्चों को उस क्लासरूम के अंदर तीन से चार एक्टिविटीज़ की ऑप्शन दिए जाते हैं, उनको चॉइस दी जाती है कि वो उसमें से कोई एक चूज़ कर सकते हैं जो भी उनको पसंद हो।
सो Montessori मेथड के मुताबिक वो अपने कैलिबर और अपने इंटरेस्ट के मुताबिक एक्टिविटी चूज़ करते हैं और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा Montessori मेथड इस चीज़ पर यकीन रखती है कि हर बच्चे को ऐसा एक जैसा मौका मिलना चाहिए कि वो अपने दिलचस्पी के मुताबिक सीखे ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ सके।
हर बच्चे को एक ही तरीके से नहीं पढ़ाया जा सकता, हर बच्चे को सीखने का तरीका मुख्तलिफ होता है और बेहतर कारकर्दगी वो दिखा सकते हैं। उस क्लासरूम में बच्चे को पूरे तरीके से मूव करने की परमिशन होती है। ये रिवायती स्कूलों के मुताबिक आप बच्चों को सुबह आठ से लेके एक बजे तक या दो बजे तक नहीं बिठा सकते, बल्कि या इस Montessori मेथड में आप बच्चों को इजाज़त होती है वो मूव कर सकते हैं और जितना बच्चा अपने हाथ पैरों को और अपने आप को मूव करता है वो उतना ज़्यादा सीखता है। सो, तीसरा ये है इंटरेस्ट। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बच्चे की पसंद के मुताबिक वो एक्टिविटी कर सकते हैं, क्योंकि हम सबको पता है कि अपनी दिलचस्पी रखने वाली चीज़ में हम उन चीज़ों में हम ज़्यादा कारकर्दगी दिखा सकते हैं। सो बच्चे के इंटरेस्ट को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है इस मेथड में। अच्छा, बच्चों को सेल्फ़ मोटिवेशन की तरफ लेके जाया जाता है, ज़्यादा बजाय इसके कि उनको रोज़ के रोज़ स्टार्स दिए जाएं या बहुत ज़्यादा रिवॉर्ड्स दिए जाएं, बल्कि उनको सेल्फ़ मोटिवेट किया जाता है और रिवॉर्ड भी दिए जाते हैं, लेकिन उन जगहों पे जिन पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो ज़्यादा जो इसका फोकस है Montessori का वो ये है कि बच्चों को सेल्फ़ मोटिवेट होना चाहिए। बच्चे बड़े या कोई भी तब ज़्यादा सीखते हैं जब वो अपने हम उम्र बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटीज़ करते हैं, प्रैक्टिकल्स करते हैं, एक दूसरे के साथ शेयरिंग करते हैं। सो इनके Montessori का जो पढ़ने तालीम का तरीका है वो अपने अपने साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकते हैं और अपनी चीज़ें दूसरों, जो मतलब एक बच्चा जिसमें बहुत माहिर है वो अपनी एक्सपर्टीज़ दूसरे के साथ शेयर कर सकता है, उसको दिखा सकता है, उसको सिखा सकता है। Montessori की एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ ये है कि इसमें सिर्फ़ किताबों से या तस्वीरों से बच्चे को नहीं सिखाया जाता, बल्कि मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटीज़ करके, मुख्तलिफ़ किस्म के तजर्बात करके बच्चों को सिखाया जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा उसके कॉन्टेक्स्ट, उसके बैकग्राउंड पे जाने की कोशिश करते हैं ताकि बच्चे को डिटेल्ड और चीज़ों का पता चल जाए। जैसे कि वो एक चीज़ सिखाना चाहते हैं बच्चे को तो मे बी उसके बैकग्राउंड के लिए, उसको चीज़ों को समझाने के लिए, उसके कॉन्टेक्स्ट के लिए वो एक पूरी स्टोरी बच्चों को बता दें और उससे बच्चा बहुत अच्छे तरीके से ज़हन नशीन कर ले कि वो क्या सिखाना चाह रहे हैं। नेक्स्ट है एडल्ट इंटरेक्शन। सो ये टीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से है कि जितनी ज़्यादा और बेहतरीन टीचर्स ट्रेंड होंगी उतने ही अच्छे तरीके से वो बच्चों को सिखा सकते हैं। सो, बच्चों को इसमें Montessori के लिए जो टीचर्स हैं वो Montessori ट्रेंड ही होती हैं, वो उसी तरह से ज़्यादा अच्छी तरीके से बच्चों को सिखा सकती हैं। Montessori class room में इसके एनवायरनमेंट में हर चीज़ तरीके से रखी जाती है। यहाँ तक कि जब बच्चे को जो भी एक्टिविटी करवाई जाती है उसके लिए एक प्रॉपर उन्होंने कॉर्नर बनाया होता है, एक प्रॉपर जगह होती है। बच्चा उस एक्टिविटी को उठाने से लेके, उसके सामान को उठाने से लेके एक्टिविटी करने के बाद उसको वापस रखने तक हर चीज़ ऑर्डर में होती है, डिसिप्लिन में होती है। सो Montessori मेथड में आपका बच्चा बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन भी सीख सकता है। सो, ये थे Montessori के प्रिंसिपल्स। इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल्स हैं Montessori के वो ये हैं। Montessori में बच्चा is always free to move, वो मूवमेंट कर सकता है, वो अपनी मर्ज़ी का काम पसंद कर सकता है। एक बच्चे के लिए जो उसका प्ले है वो उसका वर्क होता है। जैसे बड़ों के लिए work work is a work, जो भी उनकी जॉब है, बच्चे के लिए play is a work. So वो अपनी मर्ज़ी का काम जो है वो चूज़ कर सकता है और वो अपने इंटरेस्ट को फॉलो करता है। ये बेस्ट चीज़ है Montessori में। Montessori को फाइव की Learning एरियाज़ में डिवाइड किया गया है। पहला है प्रैक्टिकल लाइफ, दूसरा है सेंसोरियल, तीसरा है मैथ, चौथा है लैंग्वेज और पांचवा है कल्चर। और इसी के अकॉर्डिंगली फिर बच्चे को टू पॉइंट फाइव ईयर्स से थ्री इयर्स से जब भी बच्चा जाता है school, या इवन आप लोग अगर घर में Montessori तालीम देना चाहते हैं, आप अपने बच्चे को घर में Montessori तालीम दे दे सकते हैं। अब तो बहुत सी मदर्स जो हैं, पेरेंट्स जो हैं, वो घर में भी बच्चों को उसी के अकॉर्डिंगली ट्रेन कर रहे हैं। सो इसलिए आप बेशक घर में कर रहे हैं या आप अपने बच्चे को किसी school में भेजना चाहते हैं, ये आ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो आप लोगों को पता होना चाहिए जब भी आप चूज़ कर रहे हैं स्टाइल अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो please subscribe my channel. Thank you for watching.